नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Aakash deep 2.0 में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे दिल्ली एनसीआर के प्रदूषण के बारे में। आठ वर्षों में इस बार अक्टूबर नवंबर में सबसे कम प्रदूषित रही दिल्ली, सीएसई की रिपोर्ट में दावा। दिल्ली एनसीआर में इस वर्ष ठंड के इस सीजन के शुरुआती दिनों में प्रदूषण कम रहा है। खासतौर पर दिल्ली में इस साल अक्टूबर व नवंबर में पिछले आठ वर्षों की तुलना में प्रदूषण का स्तर कम रहा है। दिल्ली एनसीआर में इस वर्ष ठंड के इस सीजन के शुरुआती दिनों में प्रदूषण कम रहा है। खासतौर पर दिल्ली में इस साल अक्टूबर व नवंबर में पिछले आठ वर्षों की तुलना में प्रदूषण का स्तर कम रहा है। एनसीआर के अन्य शहरों में भी पिछले तीन वर्षों की तुलना में प्रदूषण कम रहा है। CSE centre for science and environment के एक विश्लेषण में ये दावा किया गया है। फिर भी दिल्ली एनसीआर में सबसे अधिक प्रदूषित रही। सीएसई के इस विश्लेषण के अनुसार अक्टूबर के शुरुआती दो सप्ताह में पाँच दिन हवा की गुणवत्ता अच्छे श्रेणी में दर्ज की गई, जो पिछले पाँच वर्षों में सबसे अधिक है। पिछले वर्ष की तुलना में पराली जलाने की घटनाएं आधी रहीं। इस वजह से दिल्ली धुएं के चेंबर में तब्दील नहीं हुई। अक्टूबर माह में बारिश के कारण भी प्रदूषण कम हुआ। स्मॉग भी नहीं छाया, तीन दिन हवा भी नहीं रही खराब। सीएसई की रिपोर्ट के अनुसार पिछले आठ वर्षों में इस बार अक्टूबर व नवंबर में दिल्ली में पीएम दो दशमलव पाँच का औसत स्तर सबसे कम रहा। इस बार एक बार भी ऐसा नहीं हुआ जब कई दिनों तक लगातार तक वातावरण में स्मॉग छाया रहा हो। लगातार तीन दिन तक हवा गंभीर श्रेणी में रहने की घटना भी नहीं हुई। पिछले वर्ष की तरह अब बढ़ सकता है प्रदूषण। सीएसई की कार्यकारी निदेशक research and advocacy Anumita Roy Chowdhury ने कहा कि इस बार सर्दी का सीजन शुरू होने के शुरुआती दिनों में भले ही प्रदूषण कम रहा, लेकिन स्थानीय कारणों से बाद में प्रदूषण का स्तर बढ़ सकता है। पिछले वर्ष भी ऐसा हुआ था। इसलिए प्रदूषण को स्तर को संतोषजनक स्तर पर लाने के लिए वाहनों से निकलने वाले धुएं, औद्योगिक इकाइयों, पावर प्लांट, कूड़ा जलाने, धूल के स्रोतों व घरों में इस्तेमाल होने वाले प्रदूषण युक्त ईंधन जैसे स्थानीय स्रोतों पर वर्ष भर सख्ती जरूरी है। विश्लेषण में सामने आए तथ्य। दिल्ली के सैंतीस वायु गुणवत्ता नियंत्रण केंद्रों के डाटा के अनुसार अक्टूबर नवंबर में पीएम दो दशमलव पाँच का औसत स्तर एक सौ बयालीस माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर रहा, जो वर्ष दो हज़ार अठारह की तुलना में करीब पंद्रह प्रतिशत कम है। वहीं वर्ष दो हज़ार सोलह की तुलना में इस बार पीएम दो दशमलव पाँच का स्तर अड़तीस प्रतिशत कम रहा। नासा के वीआईआईआरएस सैटेलाइट द्वारा ली गई तस्वीरों के अनुसार इस साल अक्टूबर व नवंबर में पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में पराली जलाने की चौवन हज़ार तीन सौ इक्यानवे घटनाएं और नासा के एमओडीआईएस सैटेलाइट द्वारा ली गई तस्वीरों के अनुसार पराली जलाने की ग्यारह हज़ार आठ सौ चौबीस घटनाएं दर्ज हुई, जो पिछले वर्ष की तुलना में सैंतीस प्रतिशत व बयालीस प्रतिशत कम है। दिल्ली एनसीआर में तीन सबसे अधिक प्रदूषित शहरों में अक्टूबर नवंबर में पीएम दो दशमलव पाँच का औसत स्तर। दिल्ली एक सौ बयालीस माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर, गुरुग्राम एक सौ चौंतीस माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर, गाजियाबाद एक सौ इकतीस माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर। मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, तो कमेंट करके अपनी राय दे और चैनल को वन लाइक सब्सक्राइब जरूर कर ले।